लेजर थेरपी ये सुनने में आज भी फ्यूचुरिस्टिक लगता है लेकिन ये टेक्नॉलोजी जो फोकस्ड लाइट की पावर यूज करती है मेडिसिन को ट्रैंसफॉर्म कर रही है कैसे? इमाजन करो एक ऐसा टूल जो इतना प्रेसाइस है कि वो इंडिविजूल सेल्स को टागेट कर सकता है और आसपास के टिशू को अन्हार्म छोड़ देता है ये है लेजर थेरपी का प्रॉमिस ये एक नॉन इन्वेसिव अप्रोच है बहुत सारी मेडिकल कंडिशन्स को ट्रीट करने का ट्यूमर रिमूव करने से लेकर रिंकल्स मिटाने तक मेडिसिन की दुनिया में लेजर थेरपी एक गेम चेंजर है सर्जन्स लेजर्स का यूज़ डेलिकेट प्रोसीजर्स के लिए करते हैं जैसे कैंसरस ग्रोथ को रिमूव करना हेल्थी टिश्यू को कम से कम डैमेज देकर ऑफ्थल्मॉलजिस्ट्स बिजन करेक्ट करने के लिए लेजर्स यूज़ करते हैं कॉर्णिय को इंक्रेडिबल एकुरेसी से स्कल्ट करके डेमेटोलजिस्ट्स स्किन कंडिशन्स को ट्रीट करने के लिए लेजर्स का यूज़ करते हैं एकनी स्कार से लेकर बर्थ मार्क्स तक डिजीज़ का इलाज करने के अलावा लेजर थेरपी कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स में रेवलूशन ला रही है अनवांटिड हैर को अलविदा कहना चाहते हैं लेजर हैर रिमूबल एक लॉंग लास्टिंग सोलूशन देता है रिंकल्स और फाइन लाइन्स परेशान कर रहे हैं लेजर स्किन रिसर्फिसिंग टाइम को पीछे कर सकता है कॉलजन प्रोडक्शन को स्टिमूलेट करके यूथफिल अपीरंस के लिए लेजर थेरपी की वेसटिलिटी रिमाकबल है इसके अप्लिकेशन लगातार एक्स्पैंड हो रहे हैं कार्डियोलोजी में लेजर्स ब्लॉक्ट आर्थरीज को ओपन करने में हेल्प करते हैं यूरोलोजी में ये किड्नी स्टोन्स को ब्रेकडाउन करते हैं गास्ट्रो एंटरोलजिस्ट्स लेजर्स का यूज गास्ट्रो इंटेस्टिनल ब्लीडिंग को ट्रीट करने के लिए करते हैं। लेजर्स की प्रेसिजन उन्हें वेरियस मेडिकल स्पेशल्टीज में इन्वैल्यूबल बनाती है। लेजर थेरपी के सबसे सिगनिफिकन्ट एड्वैंटेज़स में से एक है इसकी प्रेसिजन। ट्रेडिशनल सर्जरी के विपरीत जिसमें अकसर बड़े इंसिजन्स और प्रॉलॉंग रिकावरी शामिल होती है। लेजर प्रोसीजर्स मिनिमली इन्वैसिव होते हैं। इसके अलावा ट्रीटमेंट के दौरान लेजर से जेनरेट होने वाली हीट एरिया को स्टेरिलाइज करने में हेल्प करती है। जिससे इंफेक्शन रिस्क और कम हो जाता है। लेजर थेरपी करवाने वाले पेशन्स को अक्सर ट्रेडेशनल सर्जरी की तुलना में क्विकर रिकावरी एक्सपिरियंस होती है। वे अपनी डेली एक्टिविटीज में जल्दी वापस लौट सकते हैं। कभी-कभी तो उसी दिन इससे हॉस्पिटल स्टेज और असोसियेटेड कॉस्ट्स कम हो जाते हैं। लेजर थेरपी एक मोर कंफटिबल और एफिशन ट्रीटमेंट एक्सपिरियंस देता है। हालांकि जनरली सेफ है लेकिन किसी भी मेडिकल प्रोसीजर की तरह लेजर थेरपी के साथ भी पोटेंशल रिस्क्स जुड़े होते हैं। इनमें बर्न्स, स्कैरिंग या स्किन पिग्मेंटेशन में चेंज़स शामिल हो सकते हैं। हालांकि एक क्वालिफाइड और एक्सपिरियंस्ट प्रैक्टिशनर चूज़ करके इन रिस्क्स को काफी हद तक कम किया जा सकता है। लेजर थेरपी करवाने से पहले अपने डॉक्टर के साथ थरो कॉंसल्टेशन करना क्रूशल है। कॉंसल्टेशन के दौरान अपनी मेडिकल हिस्ट्री, कोई भी मेडिकेशन जो आप ले रहे हैं और ट्रीटमेंट से आपकी एक्सपेक्टेशन के बारे में डिसकस करें। आपका डॉक्टर लेजर थेरपी के लिए आपकी सूटबिलिटी असेस करेगा और पोटेंशल रिस्क्स और बेनेफिट्स के बारे में एक्स्पेक्स करेगा। स्पेसिफिक प्रोसीजर के आधार पर आपको प्री ट्रीटमेंट इंस्ट्रक्शन मिल सकते हैं जैसे सन एक्सपोजर या कुछ मेडिकेशन से बचना। प्रोसीजर के दिन आपका डॉक्टर एरिया को नम करने के लिए एक टॉपिकल एनस्टेटिक अप्लाई कर सकता है। आपकी आँखों को लेजर भीम से प्रोटेक्ट करने के लिए प्रोटेक्टिव आईवेर एसेंशल है। ट्रीट्मेंट के बाद आपका डॉक्टर पोस्ट प्रोसीजर केर इंस्ट्रक्शन्स देगा, जिसमें cold compresses apply करना, treated area को clean और dry रखना और कुछ activities से बचना शामिल हो सकता है। Optimal healing ensure करने और complications के risk को minimize करने के लिए इन instructions को carefully follow करना essential है। Laser therapy, medical innovation का एक beacon, healthcare के future की एक glimpse देता है। इसकी precision, versatility और minimally invasive nature, हमारे diagnose, treat और heal करने के तरीके को revolutionize कर रही है। जैसे जैसे technology advance होगी, हम medicine में lasers के और भी innovative applications की उम्मीद कर सकते हैं। Complex diseases के इलाज से लेकर aesthetic appeal को enhance करने तक laser therapy healthcare के future को shape देने में एक increasingly vital role निभाने के लिए तयार है। एक ऐसी दुनिया का promise करती है जहां treatment faster, less painful और more effective हो।